मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खना करना चाहता हूँ उस काम में लगाए। य。 फिर आप बोलेंगे जी कि क्या खाय क्या पी जो चीज फ्रिस में नहीं रखी है। और जिसको पर्वन इसवर्ष भरपूर हुआ। और जिसको सुरी का प्रकाश भी मिल गया ह। replicate ख़ये। पाने हर चीज ताजा बनाती खाईए फ्रिज में रखी हुई मत खाईए फ्रिज में दूद रखना भी बंद कर दीजे दही भी मत रखे इनको बाहरी रखे न तो आपके जीवन में स्वास्त अपने आप आता चला जाए दूसरा एक नियम है आयुरवेद का नियम है अस्टा जितना गरम आपका शरीर है क्योंकि गरम पानी शरीर को बहुत तरह से सफाई कर देता है टॉक्सिक वेस्ट को शरीर के बाहर निकालते हैं फेटता है पचने में भी मदद करता है शरीर के पूरे तंद्र को व्यवस्तित रखता है हल्का दुबुना पानी ज्यादा गरम भ चबाने का बहुत महत्तु है यूरोप में नहीं यूरोप में क्या है ना ठंडी है मैंने आपको बोला ना ठंडी है तो ये जो जबड़े है ना ये फ्लक्सिबल नहीं तो ज़्यादा चबा नहीं सकते तो जो भी कुछ है जल्दी जल्दी निगल निगल के खाते हैं वो हमार मश्रूरों को साफ करना वो ब्रश से ही संभव है हाड है बहुत तो ब्रश करते हैं आप मत उनकी नकल करिए आपके मुस्रूरे तो बहुत सौफ्ट है इतने सौफ्ट हैं कि थोड़ा भी ब्रश आला तिर्चा चल गया तो खूनी खून निकले तो उनकी नकल करके डूद ब्रश मत करिए फिर क्या करें दंत मंजन है हमारे पास और अगर ब्रश ही करना है तो नीम के दातों से अच्छा कोई नहीं क्योंकि उसके ब्रसंस बहुत सौफ्ट होते हैं प्लास्टिक के ब्रश के ब्रसंस की तुना में वो बहुत सौफ्ट हैं तो दातों करना शुरू कर दीजे, दंदमंजन करिए, तो दात अच्छे रहेंगे, मसूले भी अच्छे रहेंगे, पानी कभी भी ठंडा मत पीजे, तो दात सुरक्षित रहेंगे, गलाभी सुरक्षित रहेंगा, पेट भी अच्छा है, हमेशा गुनगोना पानी पीजे, औ पाज़ा पानी बना के माने हर समय हरका गुम्मुना करके पीते रहें चौधा नियम यह है स्वस्त रहना निरोगी रहना कि खाना खाईए तो खूब अच्छे से चबाईए क्योंकि आपके मसूरे तो फ्लक्सिबल है यूरोप में नहीं है और इतनी बार चबाईए जितने द खाने को इतना चबाईए कि लार के साथ खाना मिले और पानी की तरह से उतर जाए तो जिन्दगी में कभी कोई बीमारी आने की संभाव ना देए फिर ऐसे ही नियमें एक छोटा सा कि पानी पीजिए तो घूट घूट भरके पीजिए जैसे गरम दूद पीते वैसे पानी पीजिए सिप करके पानी पीजिए ताकि ज़्यादा लार शदीर में जाए लार जो है ना बाद पित कफ तीनों को संतुलित रखती है तो घूट तो बहुत थोड़ी सी जैए एक स्वस्त बन शुको जिन्दगी भर स्वस्त रहना हो तो हर दिन साड़े चार से पांच लीपर लार की आवश्यकता वो सिप करके ही संबब है और आप आज से ये शुरू करिए सिप करके पानी पीना तीसरे दिन से आपको रिजल्ट मिलेग जिनको भी एडियों में धर्द है न तीन दिन में गायब हो जाए अगर घुटने में दर्द है न 6-7 दिन में ठीक हो जाए कोई भी जॉइंट स्पेन है बारे तेरे दिन में चला जाए कितनी भी भेंकर संदिवात हो सिप करके पानी पीजे और एक सिप में उतना ही पानी एक चम्मच के बराबर उसको थोड़ी देर मुँ में घुमाईए फिर पीजे अगर आपका बजन बहुत बढ़ गया है तो महिने गेड़ महिने में ही 5-6 किलो कम हो जाएगा अपने आप दिना कोई दबा खाए दोस्तो सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिल लाइक कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंडरोड एप डाउनलोड करना ना भूले